Hello friends, good morning. This is Vishal Sharma and welcome to my channel Achievers English classes. तो फ्रेंड्स, पिछले पैराग्राफ में हम लोगों ने पढ़ा था कि जिस तरह पश्चिमियों ने अद्भुत वस्तुओं की खोज की है, ठीक उसी प्रकार हिंदू धर्म ने धर्म, आध्यात्मिक इत्यादि के क्षेत्रों में बहुत सी सिद्धियां प्राप्त की हैं। तो आज देखेंगे पैराग्राफ 16। तो दोस्तों, पैराग्राफ 16 देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको पता चले कि इस चैप्टर का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो दोस्तों चलते हैं पैराग्राफ नंबर 16। बट लेकिन we have no eye for these great and fine discoveries. हमारा ध्यान इतने उत्तम खोजों पर नहीं है। वी आर डेजल्ड, हमें चकाचौंध कर दिया है। By the material progress that western science has made. पश्चिमी विज्ञान ने जो संसारिक वस्तुओं में प्रगति की है वो हमें क्या कर दिया जी, चकाचौंध कर दिया है। I am not enamoured of that progress, मैं उस प्रगति से मोहित नहीं हूँ। कौन बोल रहा है जी? महात्मा गांधी। इनफैक्ट वास्तव में it almost seems as though, ऐसा लगता है कि God in his wisdom has prevented India from progressing along those lines. भगवान ने अपने ज्ञान से भारत को प्रगति की ओर उन पंक्तियों के साथ खड़ा होने से रोक दिया। सो डैट ताकि it might fulfil its special mission, ताकि वह अपने विशेष मिशन को पूरा कर सके। Of resisting the onrush of materialism, भौतिकवाद के बढ़ते कदम का विरोध करने के मिशन को क्या कर सके जी, पूरा कर सके। तो चलते हैं दोस्तों पैराग्राफ नंबर 17। आफ्टर ऑल, आखिरकार, there is something is Hinduism, हिंदुओं में कुछ ऐसा है दैट जो has kept it alive up till now, अभी तक उसे जीवित रखे हुआ है। It has witness the fall of Babylonian, Syrian, Persian and Egyptian civilizations. यह बेबीलोनियन, सीरियन, फारसी और मिस्र की सभ्यताओं के पतन का साक्षी बना। Cast a look round you, अपने चारों ओर एक नजर डालो। Where are Rome and Greece, Rome और ग्रीस कहाँ है? Can you find today anywhere, क्या आप आज उन्हें कहीं भी ढूंढ सकते हैं? द इटली ऑफ गिब्बन और rather the ancient Rome from From Rome was Italy. Gibbon के इटली या प्राचीन रोम जो इटली में हुआ करता था, आज वो क्या है? पतन का साक्षी बन चुका है। वो क्या हो चुका है? बर्बाद हो चुका है। तो दोस्तों चलते हैं paragraph number 18। Go to Greece, Greece जाए। Where is the world famous Attic civilization, विश्व प्रसिद्ध एटिक सभ्यता कहाँ है? Then coming to India, फिर भारत में आके देखो। Go through the most ancient records and then look around you, प्राचीन अभिलेख उठा के देखो, फिर अपने आसपास देखो। एंड और you would be constrained to say, तब आप विवश हो जाएँगे कहने को कि यस, हाँ, I see here ancient India still living, हम यहाँ प्राचीन भारत को अभी तक जिंदा देख रहे हैं। ठीक है, तो चलते हैं दोस्तों पैराग्राफ नंबर 19। ट्रू, ये सत्य है। There were dungs heap too here and there, गोबरों का ढेर यहाँ वहाँ क्या होगा, पड़ा मिलेगा। बट लेकिन there are rich treasures buried under them, लेकिन उनके अंदर दफन धनी खजाने हैं। एंड और the reason why it has survived is that the end which Hinduism set before it was not development along material but spiritual lines. दोस्तों वाक्य थोड़ा लंबा है, फिर से पढ़ेंगे। And the reason why it has survived is that the end which Hinduism set before it was not development along material but spiritual lines. और यह अंत इसलिए बच गया क्योंकि बल्कि हमारे देश के हिंदुत्व ने तरक्की का सिद्धांत भौतिकवाद नहीं बल्कि आध्यात्मिक चुना था, इसलिए हमारे देश का अस्तित्व आज भी क्या है जी, बना है। दोस्तों चलते हैं पैराग्राफ नंबर 20। Our civilization, हमारी सभ्यता, our culture, हमारी संस्कृति, आवर स्वराज, हमारी स्वराज, डिपेंड not अपन मल्टीप्लाइंग, हमारी इच्छा भोग वृद्धि पर नहीं है, our want self indulgences but लेकिन अपन restricting our want self denial, इच्छा भोग को सीमित करने पर टिकी हुई है। तो दोस्तों चलते हैं paragraph number 21। European civilization is no doubt suited for the Europeans, यूरोपीय सभ्यता का कोई संदेह नहीं है कि यूरोपीय के लिए अनुकूल है, बट लेकिन it will mean ruin for India, Bharat के लिए यह विनाशकारी होगा। If We endeavour to copy it, अगर हम इसे नकल करने का प्रयास करते हैं। This is not to से, यह कहने की आवश्यकता नहीं है डैट कि we may not adopt and assimilate, हमने न ही अपनाया और न ही शामिल किया। Whatever may be good and capable of assimilation by us, जितना कुछ हम लोगों के लिए अच्छा था उतना हम लोगों ने क्या किया, शामिल करने लायक था, शामिल किए। ठीक है, next, as it does not also mean, और इसका मतलब यह भी नहीं है डैट कि even the Europeans will not have to part with whatever evil might have crept into it, जो कुछ बुराई यूरोपियन ने उगाया है या पनपाया है उसका जिम्मेदार वह नहीं होंगे। तो thank you दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पैराग्राफ नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।